नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। जहां एक तरफ राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता जाने के बाद राहुल गांधी की बढ़ रही हैं मुश्किलें, तो उन्होंने कहा है कि मैं लोकतंत्र को बचाने के लिए लगातार ऐसे ही लड़ता रहूंगा। तो वहीं दूसरी तरफ Congress के सांसद और प्रवक्ता pramod tiwari ने कहा है कि कोर्ट को राहुल गांधी को सजा देने से पहले उनकी पृष्ठभूमि जो है वो देखनी चाहिए थी, क्योंकि गांधी परिवार के लिए अलग कानून बनना चाहिए। इस पूरे मामले पर बात करते हैं, हमारे साथ खेमचंद शर्मा जी हैं। शर्मा जी, राहुल गांधी लोकतंत्र को बचाने की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि लोकतंत्र को बचाने के लिए मैं किसी भी चीज़ के लिए त्याग कर सकता हूं, और आज उनके नेता कह रहे हैं कि गांधी परिवार के लिए अलग कानून होना चाहिए।
वो अपने सो कॉल जो उन्होंने एक राजतंत्र बनाया हुआ था उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। लोकतंत्र की उनको दूर दूर तक चिंता नहीं है। जिस तरीके से Congress में दरबारी कल्चर है, आज दरबारियों के मुंह से सच्चाई सामने आ गई कि गांधी परिवार के लिए अलग कानून होना चाहिए, आम लोगों के लिए अलग कानून होना चाहिए। कैसे आपने मैक्सिमम सजा राहुल गांधी को दे दी? वो तो गांधी हैं, उनकी पृष्ठभूमि देखनी चाहिए थी। इनके लिए जिस तरीके से Congress की सत्ता में दो कानून होते थे, एक गांधी परिवार और कांग्रेसियों के लिए, दूसरा कानून आम जनता के लिए, वैसे ही व्यवस्था ही अब चाहते हैं। लेकिन अब Modi जी का राज है और Modi जी के राज में कानून काम करता है, सबके लिए बराबर काम करता है, या वो राजा हो या रंक। अब राहुल गांधी अहंकार में है, घमंड में है। आप समाज की बेइज्जती भी करते हो, आप समाज को बदनाम भी करते हो और माफ़ी भी नहीं मांगते। कोर्ट में जब बहस हुई, बार बार आपको मौका दिया गया कि आप माफ़ी मांग लो, खेद व्यक्त कर दो, समाज जिसकी आपने भावनाएं आहत की हैं उनके पास बैठ लो, उनके साथ बैठ के उनके उनका जो अपमान आपने किया है उनको आप खेद व्यक्त कर दो और इस केस से बाहर आ जाओ। लेकिन नहीं, अहंकार था। ये छोटी सी कोर्ट मेरा क्या बिगाड़ सकती है, ये छोटी सी अदालत मेरा क्या बिगाड़ सकती है, मैं तो राजा हूँ, मैं तो बादशाह हूँ, मैं तो शहंशाह हूँ। ये सारा जो एटीट्यूड है, जो अहंकार है, इसकी वजह से इनको सज़ा मिली है। और राहुल गांधी का अगर कोई विरोधी है तो वो Congress में ही है। पवन खेरा जी के लिए तो एक घंटे में जाके सुप्रीम कोर्ट चले गए और सुप्रीम कोर्ट में जाके आप लोगों ने वहाँ पे पवन खेरा जी को बचाने के लिए एक्शन भी करा लिया, उनको जमानत भी दिला दी, लेकिन राहुल गांधी के लिए क्यों नहीं गए? ये अपने आप में दिखाता है कि राहुल गांधी दोषी हैं। मैं मानता हूं कि अब कम से कम कांग्रेसियों के मुंह से ये निकलने लग गया है कि दोष दोषी तो हैं, लेकिन सज़ा ज़्यादा दी है।
पर इसी के साथ ये भी बात है कि राहुल गांधी कह रहे हैं लोकतंत्र बचाने के लिए वो लड़ाई लड़ रहे हैं, इसीलिए Modi सरकार ने उनकी सदस्यता रद्द कर पाई है। और वहीं दूसरी तरफ उनकी पार्टी के लोग ना लोकतंत्र मान रहे हैं ना संविधान, कह रहे हैं अलग कानून होना चाहिए। क्या
राहुल गांधी को उनके कर्मों का फल मिल रहा है? भारतीय जनता पार्टी का इसमें दूर दूर से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने ओबीसी समाज की बेइज्जती की है, अपमान किया है, उसकी सज़ा उनको कोर्ट से मिली है। राहुल गांधी को लोकतंत्र में कभी से, उनके परिवार को लोकतंत्र में कभी से विश्वास नहीं था। ऑटोक्रेसी वो लोग चलाते आए। किस तरीके से Congress पे एक परिवार का दबदबा रहा है हम सब देखते हैं। किस तरीके से प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी थे, लेकिन जो असली रिमोट था, जो असली ताकत थी, वो sonia gandhi और rahul gandhi के हाथ में थी, हम सबने देखा। तो ये लोग लोकतंत्र को नहीं मानते, सिर्फ और सिर्फ अपने को बचाने के लिए लोकतंत्र की बात करते हैं। अगर लोकतंत्र मानते तो भारत जोड़ो यात्रा में आपको खूब मौका मिला, खूब आप बोले, अनगल बोले, तो आपको विदेशों में जाके देश को बदनाम करने की जरूरत नहीं पड़ती। आप जब विदेशों में जाके देश को बदनाम करते हो, ये अपने आप में दिखाता है कि आप भारत के लोकतंत्र का सम्मान नहीं करते, आप भारत के संविधान का सम्मान नहीं करते, आप भारत का सम्मान नहीं करते, इसीलिए आप विदेशों में जाके भारत को बदनाम करते हो।
इसी के साथ प्रियंका वाड्रा ने भी ट्वीट करके कहा कि Modi जी आपके नेता जो हैं वो शहीद के बेटे का अपमान कर रहे हैं, राहुल गांधी से सवाल पूछे जा रहे हैं और वो एक शहीद के बेटे हैं।
देखिए, अब बेटे की बात करेंगे, फिर नानी की बात करेंगे, फिर दादा की बात करेंगे। आप अपनी बात करो, आपने गलत किया है तो आपको सज़ा मिलेगी। श्रीमती इंदिरा गांधी ने गलत किया था तो उनकी भी सदस्यता गई, और सदस्यता आप पहले नहीं हो जिसकी गई है, लालू की भी गई है, और ये पुराना कानून है, तो क्या आपके लिए अलग कानून बने? Modi जी के रहते हुए ऐसा नहीं होगा। Modi जी के रहते हुए सबके लिए बराबर कानून है, जो गलत करेगा उसको सज़ा जरूर मिलेगी। बारह तेरह करोड़ के आसपास और Modi समाज के ओबीसी वर्ग रहता है, उन सबका आपने अपमान किया है। बोलते हैं सब चोर Modi क्यों होते हैं, और फिर आप उसमें खेद व्यक्त नहीं करते, माफ़ी नहीं मांगते, क्लैरिफिकेशन नहीं देते, तो ये अहंकार और घमंड नहीं चलने वाला। लोकतंत्र में आप गलती करोगे तो सज़ा भी मिलेगी।
इसी के साथ ये भी कहा जा रहा है कि अडानी को लेकर राहुल गांधी हमेशा प्रखर होकर सवाल उठाते हैं, इसीलिए उनके ऊपर जो है ये तमाम चीज़ें जांच बिठाई गई, उनकी सदस्यता रद्द की गई, पर राहुल गांधी झुकने वाले नहीं।
अडानी अंबानी की बात करते हैं, लेकिन अडानी अंबानी बिजनेसमैन कब बने, कब इन्होंने धन अर्जित किया? ये Congress के ज़माने में ही किया। ये अंबानी Congress के पहले जो प्रधानमंत्री हुआ करते थे उनके साथ ही बैठ के खाना खाते थे। श्रीमती इंदिरा गांधी के ज़माने से इनके रिलेशन है, लेकिन नाम अब ले रहे हैं। तो हम, हम किसी को चोर नहीं मानते, हम सबको काम करने देते हैं, देश के निर्माण सबको सहयोग करने देते हैं, और जो गलत है चाहे वो कोई भी हो, सबको सज़ा मिले, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी कमिटेड है। और भारतीय जनता पार्टी जितनी भी एजेंसियां उनको स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए प्रेरित करती है, स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए उनको पूरी तरीके से छूट दी हुई है, और इसीलिए आज सभी पे तेज़ी से एक्शन हो रहा है। जो गलत है वो गलत है, और गलत को सज़ा जरूर मिलेगी।
केंद्र सरकार पर यह भी कहा जा रहा है कि न्यायपालिकाओं के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, विपक्षियों की आवाज़ दबा रही है Modi सरकार, क्या डर है Modi जी को?
ये तो इनको तय करना पड़ेगा कि हमने दबाव बनाया तो पवन खेरा को, आ, पवन खेरा को किस तरीके से राहत मिल गई एक घंटे में। अगर दबाव नहीं बनाया, या तो आप ये बोलो कि हमारा दबाव है या बोलो नहीं है। अगर नहीं है तो फिर आप दुष्प्रचार मत करो, अगर है तो आप बताओ पवन खेरा को किस तरीके से एक घंटे में राहत मिल गई। ये अपने आप में दिखाता है, ये अनर्गल बातें कर रहे हैं क्योंकि ये गलत हैं, ये गिल्टी प्रूव हुए हैं, इसीलिए अपने आप को बचाने के लिए हेयर there कर रहे हैं। हम सब जानते हैं भारत में जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, अपना काम करती है, मजबूत है, स्वतंत्र है, उस पर किसी का कोई दबाव नहीं है।
2024 को लेकर कोई भी Modi या फिर BJP की राह आसान नहीं है। राहुल गांधी ने यह भी कहा है कि मैं संसद में रहूं या संसद से बाहर, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं आवाज़ उठाता था, आवाज़ उठाता रहूंगा।
देश की जनता को सकारात्मक प्रधानमंत्री चाहिए, देश की जनता को विकास करने वाला प्राइम मिनिस्टर चाहिए, देश की जनता को जनता की आवाज़ और जनता की समस्याएं समझने वाला प्राइम मिनिस्टर चाहिए। और आज के समय प्राइम मिनिस्टर Modi जी के अलावा ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है, इसलिए लोग उनको प्यार करते हैं, उनका सम्मान करते हैं, उनका साथ देते हैं और 2024 में भी भारी बहुमत से Modi जी को वापस लाने वाले हैं।
तो इसी के साथ आज Congress का मध्य प्रदेश में प्रदर्शन हो रहा है, उन्होंने मुंह पे ताला लगा रखा, कह रहा है Modi जी जो भी बोलते हैं उन्हीं की आवाज़ बंद करा रहे हैं।
कौन आवाज़ बंद करा रहा है? आपने इतनी लंबी भारत जोड़ो यात्रा की थी, खूब आपने भाषण दिया, अनर्गल बातें की, आपने लंदन में जाके अनर्गल बातें की, आपने आज पीसी में खूब बातें की, आपको कोई नहीं रोक रहा है, आपके कर्मों का फल आपको मिल रहा है, बस।
ये भी कहा जा रहा है कि राहुल गांधी की सदस्यता जो रद्द की गई है उससे उन्हें काफ़ी ज़्यादा सहानुभूति मिलेगी लोगों की, और अगर वो जब भी चुनाव लड़ेंगे तो एक भारी सैलाब जो है वो राहुल गांधी को समर्थन देगा।
भारत की जनता समझदार है, कभी भी गलत व्यक्ति के लिए सहानुभूति नहीं होती, अच्छे लोगों के लिए सहानुभूति होती है। इन्होंने ओबीसी समाज का अपमान किया है, अब कांग्रेसी नेताओं की बातों से भी समझ में आता है कि हाँ इन्होंने अपराध किया है, गलती की है, लेकिन सज़ा ज़्यादा मिली है। तो जिसने गलती की है, जो अपराधी है, जो अपमान करता है, अहंकारी है, घमंडी है, उसको कभी भी भारत की जनता साथ नहीं देगी, उसके साथ कभी खड़ी नहीं होगी, Modi जी के साथ खड़ी होगी। और Modi जी तीसरी बार बहुत अच्छे मार्जिन से, बहुत अच्छे आप कह सकते हो मेजोरिटी से जीतने वाले हैं और सरकार बनाने वाले हैं।
शर्मा जी, अभी आपने राहुल गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र किया, उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी ने यह भी कहा कि मेरे बयानों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, और वहीं ये भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि BJP के नेता भी तो संसद में हमें गाली गलौज देते हैं, पर हम तो उनके खिलाफ कभी कोर्ट में नहीं गए।
अब जाओ, भारतीय जनता पार्टी में गाली की कल्चर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ना ही कभी अनर्गल बातें करती है, ना ही बिना फैक्ट और फिगर्स की बात करती है। जो भी हम बात करते हैं वो फैक्ट और फिगर्स के आधार पर करते हैं। राहुल गांधी को लगता है तो जाओ कोर्ट, आपने गलती की है तो आपको सज़ा ज़रूर मिलेगी और आपको कोई तोड़ मरोड़ता नहीं आपकी बातों को, तो आप क्लैरिफिकेशन क्यों नहीं देते? आपने उस समाज के साथ जाके खेद व्यक्त क्यों नहीं किया? अगर आपकी भावनाएं आहत हुई हैं तो मैं सॉरी कहता हूँ, मेरा मतलब ये नहीं था। आप तो अड़े रहे, आप तो घमंड दिखाते रहे, आप तो अपना जो बादशाह वाला एटीट्यूड है वो दिखाते रहे, तो सज़ा तो मिलेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद शर्मा जी।